कुछ लोग रोज सुबह उठकर ये सोचते हैं कि ऐसा क्या किया जाए जिससे वजन कम हो जाए वजन को कम करने के लिए आप सबसे पहले इस बात को दिमाग में बिठाना जरूरी है कि जिस तरह से धीरे-धीरे सालों में आपका वजन बढ़ते है उसी तरह से धीरे-धीरे सालों में आपका वजन कम होगा वजन घटने का ये सबसे हिल्दी तरीका है अगर आप चाहे कि एक-दो महिने में आप बिल्कुल पतले हो जाए तो थोड़ा मुश्किल है मोटा पेसे छुटकारा पाना किसी भी चूनती से कम नहीं है इसके लिए आपको डायेट और एक्सरसाइज के साथ हिल्दी रूटीन का भी फॉलो करना होगा इसके अलबा आपकी रोजाने के आदती भी वजन को प्रोभावित करती है अगर आप कुछ आदतों को अपने रूटीन का हिस्सा बना ले तो आपको वजन घटाने में बहुत ही असानी होगी तोस्तों वजन घटाने और स्वास रहने के लिए सुबे उठकर गरम पानी पीना बहुत ही फाइदेवन है सुबे गरम पानी पीने से पेट साप रहते हैं और मेटेवलिजम तेज होते है आयरुवत में भी ये बात कही गई है कि सुवए दो कप गुंगुना पानी पीने से आपका सरीर पूरे दिन उरजावन रहते है गर्मिय भी शुभे की सुरुवात गुंगुना पानी से ही करना चाहिए आप चाहे तो गुनगुना पानी में निम्बू या स्थायद मिला कर भी पी सकते है इससे वजन घटाने में मदद मिलेगी और स्वास भी बहतर रहेगा मोटापा कम करने के लिए आपको सुबह वर्क आउट करना जरूरी है सुबह एक्सराइज करने से जमाप फैट कम होते है और आप जल्दी पतले होते है इसलिए आपको अपनी मौर्णिंग हैबिट में एक्सराइज करना चाहिए इससे वजन घटाना में मदद मिलती है सुबह एक्सराइज करने से मेटेवलेसम बूश्ट करने और बिमरियों से दूर करने में मदद मिलती है फ्रेंड्स आपका नास्ता ऐसा होना चाहिए जिसमें सभी जरूरी पोस्त क्रत्व सामील हो आपकी नास्ते की थाली में प्रोटीन और फाइवार की सही मात्रा में सामील हो हाई प्रोटीन और फाइवार वले खाना खाने से आपका पेट लंबे समय तक भरा रहते है इससे वजन घटाना में मदद मिलती है आप नास्ते में अंडे, दूद, ड्राइ फ्रूट्स, स्प्राउट, ब्राउन ब्रेड, सेक, स्मूधी सामील कर सकते है इससे मेटाबलिसम अच्छा होता है और कैलोरिस बर्न करने में मदद मिलेगी दोस्तो सुबह के खाया पे आप पूरे दिन आपके सहर पर असाई डालते है ठीक वैसा ही आपको पूरे दिन खुद को हाइडरेट रखना भी बहुत ही ज़रूरी है एक्सपार्ट के मुताविक अगर आपके बॉडी हाइडरेट है तो आपका वजन भी कंट्रोल रहेगा पानी पीने से ज्यादा कैलोरिस लेने से आप बचते है जिससे आप धिरे धिरे पतले होने लगते है इसके लिए पानी के बोतल हमें सबने पास रखे जब भी घर से बाहर निकले तो दो गिलास पानी पीकर निकले सुबे ज्यादा से ज्यादा पानी पीने की कोसिस करे दोस्तों पपीता कई तरह के बिटमिन और पोस्त करतों से यूगत होते है इसके साथ ही यह हमारे सरीर में अतरिक चर्वी को भी कम करने में मददगार साबित होते है दोस्तों दही खाने का महत्वा हमारे देश के लोग ने प्राचीन काल में ही जान लिया था इसलिए इसका इस्तमाल आम तोर पर कर सकते है दही के 7 से आपके सरी की फालतु चर भी घड़ जाती है इसके लिए आपको 6 या दही का 7 दिन में 2-3 बार करना होगा अगर आप अपना कमर और पेट कम करना चाते है तो आपको सबजिया और फलो को नियमीत रूप से 7 करना होगा क्योंकि इसमें कैलोरी कम होती है और ये कम कैलोरी आपकी मोटा का भी कम करते है दोस्तों अगर आप नियमीत रूप से रोज सुवे सुवे एक गलस ठंडा पाणी में 2 चामा सैद मिला कर ले तो आपका कमर और पेट कम होगा जिनकि ऐसा करने से आपके सरी से बसा की मातरा कम होती है तो फ्रेंट से इस वीडियो में आपने जाना कि कुछ आदते जिससे आप स्लिम बन जाओगे और जिससे आपका वजन तेजी से घटेगा अगर इस ते रिलेटेट कोई भी सवाल हो तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर पूछे वीडियो का प्लीज लाइक करे और सबके साथ स्यार करे और आप हमारे हेल्थ इंफर्मेशन यूटूब चैनल को अभी सबस्क्राइब करे